केंसरकार ने कोविशील्ड वैक्सीन की दो डोस के बीच में गैप को बढ़ाने की घुशना करिये कोविशील्ड वैक्सीन की दूसरी डोस पहली डोस लगाई जाने के 12 से 16 हफते के अंतराल पर लगाई जाएगी इसके पहले दोनों डोसों के बीच ये अंतराल 6-8 हफते था लेकिन अब अंतराल बढ़ा दिया गया है अलाकि दूसरी वैक्सीन को वैक्सीन की दोनों डोस के बीच के अंतराल में कोई बढ़ाव नहीं है यानि चार से पांच हफते के बीच में अगर आप COVID positive नहीं होते हैं और कोई संक्रमर नहीं होता है तो ये चार से पांच हफते के बीच में को वैक्सीन आपको लगाई जाएगी लेकिन COVID shield के लिए जो समय था जो अंतर था दूसरी दोसका उसको सरकार ने बढ़ाने का फैसला क अब आज साथ खास मेहमान जुने हैं डॉक्टर दीपक गुपता नीरो सरजन है एमस के डॉक्टर बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर दीपक गुपता डॉक्टर सब एक सवाल जो सभी के मन में है और खास तोर से उन लोगों के मन के अंदर जिन्होंने दो हफते और ती तो एक शंका ये भी आ रही है कहीं ऐसा तो नहीं कि वैक्सीन की कमी है इसलिए ये गैप्स बढ़ाये जा रहे हैं कि कल जैसे आपने स्वास्ते मंत्राले का ब्यान सुना ता रॉक्टर वीके पॉल ने बहुत क्लियर शब्दों में बताया था कि डबल वेर्चों की एक्सपर्स के साथ ही मिटिंग हुई है और उसमें जितना भी डेटा निकल के आया है उस डेटा में यही निकलते आया है कि अगर आप वेक्सिन की डोस की इंटरवल को बढ़ाते हैं तो उससे पेशिंट की जो इम्मुनिटी है वो ज्यादा रहे हैं कि इसके उपर लोग सवाल इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि इस था कोई डेटा पब्रिश नहीं है अभी जो लोग अपनी सेकिंड डोस लगवाने आते हैं उस समय उनको इंफेक्शन हुआ होता है और उसके बाद में कुछ दूनों के बाद में उनको फ्रैंक कोविड इंफेक्शन हो जाता है तो इसका कहने का तात्परे यह है कि हमारे कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके अंदर ए है जब वैक्सिनेशन प्रोसेस हिंदुस्तान में खास्ता और से शुरू हुआ तो उस वक्त को वैक्सीन को विशिल दो वैक्सीन हमाए पास थी हमने वैक्सिनेशन प्रोसेस देश में शुरू किया फ्रेंट लाइन वर्कर्स डॉक्टर साप लोग को लगा उसके 60 प्लस ही हमारे तो इसको कैसे हम किस चीज़ पर आधार माने और आप स्वास मंतराले अगर कोई एक चीज़ कहता है कि आप चार से शे हफ्ते की बीच में दूसरी डोज लगवाईए उसके जब नंबर आने लगे उसके बाद कहते कि साब अभी और एक तरफ खबरें ये भी है कि वै वैक्सीन लगवानी थी लेकिन अब सरकार कहरी वैक्सीन अभी मत लगवाई है देखे कोविट की जहां तक की इम्मुनिटी का सवाल है अगर आपके शरी में शम्ता डेवलप हो जाती है तो उने डेखा गया है कि तकरीबन नो मेहने तक सिक्स तू नाइन मन्स तक अबेड में लोग लगा रहे हैं उनमें दो डोस लगने के बाद में आप मिनिमुम सिक्स तू नाइन मन्स के लिए बिल्कुल प्रोटेक्टेट रहते हैं तो हर एक आदमी अलगते से अपना एक बोड़ी को मैनिफेस्ट करता है जिन लोगों के मन में शंका है कि मुझे होने का रिस है और में वेक्सिन के दूरेशन को बढ़ाना चाहता हूं तो अपना एक सीरम एंटीबोली टेस्ट करा सकते हैं अगर उनके शरी में मोर देन टैन आईजी के लेवल बन जाते हैं तो यह इंडरेक्ट मार्कर होता है कि आप काफी हथ तक प्रोटेक्टिड है और अपने इं प्रोटेक्ट करना चाहिए और ऐसा नहीं है लेकिन आप देखेगा फिछले एक साल के अंदर कोविट के बारे में हमारा जो नोलिश है इंफोर्मेशन सब दीर दीर इबोल कर रही है कुछ बातों को जो पहले मानते थे आज नहीं मानते नए नहीं चीज़े आ रही है सब्सक्राइब एक सवाल और है क्योंकि यह यह जो वीक्स और टाइम डूरेशन सेकेंड डोस की बढ़ाई गई है यह सिर्फ कोवी शील्ड के साथ बढ़ाई गई है को वैक्सीन का चार से पांच हफते का समय है वह सेम रखा गया है बिलकुल अंतर में है दोनों वैक्सीन लोग लोग कहरें कि आप कोवी शील्ड गरत लगवा रहे हैं आपको को एक्सीन लगवानी चाहिए क्योंकि इसकी डोस पहले लग जाती है आप कोवी शील्ड लगवाएंगे उसके बाद आपका नंबर कम से कम बारा हफतों बाद आएगा उसका ये कारण है क्योंकि एस्टरस देनिस्या की जो कोवी शील्ड वैक्सीन है वो इंग्लेंड में भी लोगों पर लगी है और जो स्वास्ते मंतराले के पास जो विग्रतिनों ने जारी करी है उसके अंदर उनने जब इंग्लेंड के लोगों से बात किया उनका जो के मतावित देखा गया है कि अगर आप उसको बाराते तक पी एक्स्टेंड करेंगे तो आपकी इम्मुनिटी काफी हद तक बन जाती है पूरी संपूर्ट है भारतिये वैक्सीन है और क्योंकि बाहर का डेटा नहीं है तो उसके बारे में उन्होंने अपने कमेंट्स को रि है तो क्या ही माना जाए कि अगले एक से डेड़ महीने के अंदर बच्चों का भी वैक्सिनेशन शुरू हो जाएगा बिल्कुल बच्चों में इंट्र में तो बोलता हूं जो प्रेग्नेंट बूमन हैं हमारे देश की जो काफी आध तक अबादी जो है वो प्रेग्नेंट को भी वैक्सिनेशन देना चाहिए क्योंकि देखा गए कि मदर से बच्चों में एंटीबोडी ट्रासफर होती है अन्वच्चों को प्रेग्सिन बिल्कुल सेफ है बच्चों को दूसरी कही तरह की वैक्सिन लगती आई है और एक खिल्ड वैक्सिन का किसी तरह का कोई दिया उसके बाद लोगों के अंदर दिरे-दिरे कॉन्पिदेंस बिल्ड अप हुआ और मैं लोगों को यहीं बोलता हूं कि आपके एरिया में शित्र में जो भी वैक्सिन आपको मिलती है प्लीज आप लीजिएगा दोनों सेफ हैं और दोनों आपको प्रोटेक्टर बहु भी दर्शक चाहें हमसे सवाल कर सकते हैं डॉक्टर नारंग अब सबसे जादा अगर चप्चा है सबसे जादा परेशानी हैं सबसे जादा सोच रहे हैं तो थर्ड वेव और थर्ड वेव के बाद बच्चे लगातार जितने भी पेरेंट्स हैं वहीं सोच रहें कि अपने बच्चों को कैसे बचाएं क्योंकि थर्ड वेव में कहा जा रहा है कि सबसे जादा एफेक्ट बच्चे हो सकते हैं डॉक्टर नारंग इंडिया न्यूज के चैनल पे जहां पर मेरा फर्ज है कि ये कहीं भी कोई किसी के अंदर फियर ना हो पर जागरुकता है जागरुकता का मतलब है कि हम ये जान लें कि ये थर्ड वेव क्या हो सकती है और ये कैसे इसको ठीक करना है देखे सबसे पहले तो number of cases जितने first wave में थे comparatively बच्चों के second wave में cases बहुत बढ़ गए ये तीन कारण से हुआ number एक हम सब ने mask और covid norms का follow कम कर दिया था covid norms का follow हर जगे चाहिए public places पे चाहिए और यहां तक कि आप घर से बाहर किसी से भी मिलें तो आप एक distance भी maintain करें और hygiene भी maintain करें somehow ऐसा नहीं हुआ हम सब जानते हैं कि क्या क्या हुआ उनको जानना कि बजाए अब ये है कि जब second wave में इतने सारे cases हुए है और अभी बच्चों के लिए vaccination नहीं है तो हमें अपने आपको बचाव वही तीन तरीके से रखना है mask pen के, distancing के और hygiene पे जो ये third wave आ सकती है ये basically जिन बच्चों को second wave में infection हुआ है उनको चार से छे अफ़ते और या maximum तीन महीने तक एक condition होती है जिसको हम कहते है missy, multi-inflammatory systemic disorder जो हमारा immune system में कोई problem होने पे ये होता है और उसके लक्षन, parents को जानना ज़्यादा जरूरी है, डरने के जुरूत नहीं है क्या लक्षन होते हैं? उखार आता है, तेज बुखार आता है eyes में redness, swelling, हाथ-पाउं पे swelling और बच्चा unusually ज़्यादा ढीला पड़ता है, उसके हाथ पेर ठंडे पड़ना क्योंकि इसमें multi-system की वज़े से heart भी involved होता है और heart की pumping कमजोर हो जाती है तो अगर बच्चा ज़्यादा ढीला लगे, उसको fever आ रहा है और कोई भी body पे swelling, rashes या eyes में rashes, या eyes में swelling है तो तुरूंत डॉक्टर से slack करें इसमें बच्चे को admit करके अगर बहुत जल्दी दवाईयां दे दी जाए तो इसको control किया जाता है डॉक्टर साब एक एक चीज़ समझना चाहूंगा क्योंकि लोगों के मन में ये बहुत सवाल है आपने सही काया कि जो second wave थी इसमें बच्चे भी infect हुए है हाला कि बहुत जल्दी बच्चे ठीक भी हुए, recovery rate बहुत अच्छा रहा जोसाब बच्चे तो लगभग तेर साल से घर से बाहर गए नहीं है ना पाक्स जा रहे हैं, ना किसी से मिलने जा रहे हैं, बच्चे पर्मानेट घर में है तो यह मैं मान सकता हूँ कि जिसके घर से कोई विक्ती बाहर जॉप करने जाता होगा वो अपने साथ infection carry कर सकता है और ला सकता है ऐसे मैं बच्चों को घर पर safe कैसे रखें, उनकी immunity कैसे बढ़ाएं, इसके लिए parents क्या करें immunity बढ़ाना देखें, एक physically, external assault से immunity बढ़ानी है और एक internal, external assault से जो immunity बढ़ती है वो hygiene से ही होती है मास से ही होती है, क्योंकि आपने अपना को बचाना है अगर किसी को भी जरा से लक्षन हो, बच्चों में जरूरी नहीं कि लक्षन तेज बुकार जैसे आपने का बहुत mild symptom होते हैं, और up to 80% तो कही बढ़ी symptom भी नहीं होते है अगर बच्चे में हलका सा भी lose motion हुआ है, पेट दर्द हुआ है या बच्चे ने कोई body एक, headache भी कही है तो उसको isolate करना और उसकी testing कराना जरूरी है मैंने 13 दिन के बच्चों को भी testing में positive पाया है जबकि बच्चों, कई लोग parents सोचते हैं कि बच्चों में होता ही नहीं है बच्चों में होता है, पर क्योंकि बहुत mild होता है तो वो कई बरी गनोर हो जाता है मैं आपको एक बहुत simple सा किसा बता रहा हूँ मुझे phone आया कि घर में सभी को COVID है और नमारी 6 साल की बच्ची को COVID से कैसे बचाएं उसकी immunity कैसे बढ़ाएं जैसे आपने भी पूछा तो basically जब ये उनसे पूछा गया कि बच्चे में कोई problem होई थी leading question देने पड़ते हैं तो बोला गया, उन्हेंने बताया कि बच्चे को एक अफ़ता पहले सिर्फ एक दिन के लिए lose motion हुए थे पेट खराब हुआ था क्योंकि इसने कुछ अलग खा लिया था, गलत खा लिया था एक्चली वो बच्चा COVID positive हुआ और वो एक दिन में ठीक हो गया प्रंतु घर के 13 के 13 member affected हो गया तो आज हमें ये सोचके चलना है कि सिर्फ headache भी symptom है सिर्फ पेट दर्द भी symptom है और एक हलके से mild lose motion या खासी भी symptom है internal immunity बढ़ाने के लिए yes मैं totally agree करूँगा जो बच्चे अनीमिक है जो बच्चों में vitamin D, B12, folic acid की deficiency है उनमें संकमरन ज़्यादा सिवियर होता है ना होना तो physical से है internally अगर उनकी deficiency है तो उसको पूरा करना जरूरी है but at the same time आप ये immunity booster ये मान के मत सोचो कि इन से सब कुछ बच जाएगा ठीक है डोक्टर नाराग एक बात ठीक है आप आपने बताई आप जो बात discuss हो रही है डोक्सराब वो ये हो रही है कि vaccination के इस process में बच्चों को कैसे लाए जाए trials इसके शुरू हो गए है आप as a pediatrication कैसे इसको आप देखते हैं कि बच्चों को vaccination हो किन age groups के बच्चों को vaccination देना चाहिए देखे vaccination बच्चों के लिए भी बहुत ज़रूरी है अभी होता क्या है कि जब भी trials होते हैं तो vaccine के trial बच्चों पे safety norms के under allow नहीं होते जब तक उनकी safety norms adults और बाकी population पे ना देख लिए जाए Pfizer की vaccine का अब 12 year plus पे allow हो गया है और 12 year plus में भी vaccination बाहर शुरू हो गया है भारत की 2 से 18 साल के लिए भी phase 2 और phase 3 trial में शामिल किया गया है जिसमें यही vaccine जो बड़ों को देते हैं बच्चों को दी जाएगी और उनकी safety norms और efficacy दोनों को compare किया जाएगा मुझे बड़ी खुशी के साथ कहना पड़ रहा है कि जो Pfizer vaccine 12 से 15 साल में बच्चों में try हुई है उसकी efficacy 100% आई है बिकाज बच्चों का immune system बहुत अच्छा होता है तो efficacy अच्छी आई है नोटर नारंग आप go vaccine का भी trials जैसे आपने बताया कि शुरू हुआ है बच्चों पर किया जा रहा है उसके भी results अच्छे आ रहे है को vaccine के जो की Indian made है कब तक उमीद हम कर सकते हैं कि बच्चों का vaccination देश में शुरू हो जाएगा और कितना जरूरी आप इसको मानते हैं कि parents के साथ साथ बच्चे भी third wave से पहले हमारे आप vaccinate हो जाएं देश में देखे बच्चों का vaccine जितनी जल्दी शुरू हो जाए अच्छी बात है पर यह जो phase 2, phase 3 trials है obviously भारत बायोटेक इसके बारे में ज़्यादा स्पष्ट बता पाएगा पर कम से कम 3-4 महीने लग सकते हैं और हो सकता है कि यह process सोड़ा shorten भी हो जाए अगर सब ही results satisfactory हो क्योंकि आपको दो doses देने के बाद यह भी देखना पड़ता है कि उसकी efficacy कैसी है सिरफ side effect नहीं देखने होते तो यह देखना होता है basically देखिए बच्चों को जब हम vaccine कर लेंगे जैसे मैंने अभी बताया even बच्चे mild होता है तो यह super spreader भी बन सकते है तो इनको vaccinate करना बहुत जरूरी है अगर बच्चों को infection हुआ और वो दो दिन में ठीक हो गए या एक दिन में ठीक हुए तो पर अगले 14 दिन तक बिमारी तो फिला सकते है न तो इनको vaccinate करना बहुत जरूरी है स्कूल री ओपनिंग के लिए और जितने भी हम public चीजों में बच्चों को खेल कूद में कराना चाते है तो यह vaccination strategy जरूरी है पर किसी भी process को faster नहीं किया जा सकता safety के आगे safety बहुत जरूरी होती है डॉक्टर नारंग जो बच्चे घर पर है ठीक है यह wave आएगी जाएंगी और इसके बाद भी कई और waves आएगी लेकिन अमूमन घर पर जो बच्चे रह रहे हैं उनको क्या ध्यान उनका रखना चाहिए कि कम से कम ठीक है आपने बताया हाईजीन हो immunity बढ़ाएं physical exercise करें और क्या-क्या चीज उनको दे सकते हैं जिससे कि पहले से आप एतियाद बरस सके मतला हम इंतिजान न करें उसके पहले हम उसके लिए बिल्कुल प्रिपेर रहें कि वो वेव हमारे बच्चों को ना चूपाए देखे आपका ये question जो है बहुत अच्छा है और wishful thinking यही है कि कोई भी बच्चा कभी भी बिमार ना पढ़े फिजिकल एसॉल्ट से बचने के लिए बच्चों को हाईजिन सिखाई जाए और कोई भी घर में जरासा भी कोई भी सिम्टम हो किसी को तो वो अपने आपको आइसुलेट करके जल्द से जल्द टेस्क कराए लोग क्या करते हैं कि दो-दो दिन वेट करते हैं उस प्रॉसेज में वो फैल जाता है इंफेक्शन बच्चे यह जो इसमारी वाइरस है इसकी स्प्रेडबिल्टी बहुत ज्यादा है